नम्सकार दोस्तों प्रकाश प्रिडिक यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत होगत और अज मैं आपको। हम्повण कि मिल रहे हैं ज्यादातर दोस्तों प्राब्लम सीटी में यह आता है जब असको आपको सिग्रल मिल नहीं चलता है यह हैं आपका signal के आप आज आप önce का सामने आ रही कि जो केबल ओप्रेटर होते हैं, वो अपने एरिया वाइज जो है तो सिग्नल जामर लगा देते हैं, सिग्नल का मतलब क्या होता है जो सैटलाइट की तरब से हमें के लिए सिग्नल मिलता है, वो सिग्नल जो है हमारे की तरफ कर उंचता ही नहीं है समझ लो यह मेरा एरिया है इस एरिया में समझ लो ने ट्रॉक जामर किसी ने लगा दिया है तो इसमें क्या होता है वो जो डीश की तरफ मेरा सिगनल आने वाला है वो सिगनल मेरी डीश की तरफ आता ही नहीं है अपने आप ही दोस्तों वो सिगनल लो हो जाता है और म वाले क्या होटते हैं डीश छोड़के केबल के मूड़ जाते हैं तो दोस्तों यह वाकिया शामने आ चुका लिंक है दोस्तों डेंट मैं विद्रों के निचे कमेंद करूंगा उसमें मैं कुछ दिनों के लिए वह whenूं कर दोस्तों वहाँ आसे का रिया है Greek किसी ओपरेटर ने लगा दिया है यह ऐसा क्यों कर रहा हैे दोस्तों कि क्योंकि इनkimya बढ़ाने कि लिए signal जामօर लगा देते हैं तो सजच आप्ल आपके bank का सिगनल को रहा है तो आप क्या करोगे केबल लोगे बोलेगा नहीं है चत्री हिलता रहता है इसको सिगनल नहीं मिलता है और यह चलता नहीं है इसलिए आप क्या करोगे केबल लोगे ऐसे में क्या होता है इसलिए एक केबल ऑपरेटर दोस्तों कुछ सभी एरिया में में बात नहीं कर रहा हूं operator को call करते हो आते हैं 102 से रूपे लेता है थोड़ा ठीक करके चला जाता है बाद में फिर से प्रव्लम आता है तो बार-बार operator बुलाने से अच्छा जो हम क्या करते हैं नहीं हम केबल ही लेते हैं तो ऐसे में केबल लोगों केबल वालों का फायदा होता है इसलिए केबल ओलो स्टेशन में कंप्लेंड भी कर सकते हो तो दोस्तों यह बस चोटा सा अपडेट आप सबको बताना था अगर आपके एरिया में भी अगर सिग्नल का प्राब्लम आ रहा है तोड़ा सा हो जाई है क्योंकि आपके एरिया में नेटर्वर्क जामर लगा होता है दोस्तों वीड में तब तक के लिए जाहें वंदे मातराम